हलो दोस्तों नमस्कार स्वागेत आप सभी का हमारे यूटिव चैनल पैसी की बात में दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि यदि आपका जंदन खाता किसी बैंक में था और वो बैंक किसी और बैंक के साथ में मुझज हो गया है तो आपके जंदन खाते का क्या होगा तो देखो यदि हम बात करें जंदन खाता की कि सबसे जंदन खाता किस बैंक में है तो देखो सबसे जंदन खाता SBAI में है SBAI ने लगबग जितने भी जंदन खाता खुले होंगे उसका 7-70% केवल अकेला SBI ने खोला हुआ है और यदि हम दूसरे bank के बारे में बात करें जैसे हम बात करते हैं bank of bauda की तो bank of bauda में कुन कुसा bank merge हुआ है? bank of bauda में merge हुआ है visa bank और dina bank तो यदि आपका जंदन खाता visa bank या फिर dina bank में था इक के में कोई भी changes नहीं किया गया है जैसे यदि आपका जंदन खाता oriental bank of commerce या फिर united bank of india में था तो आपका पंझाब national bank में ट्रांसफर हुआ है और यदि आपका खाता syndicate bank में था तो आपका खाता canera bank में ट्रांसफर हुआ है और यदि आपका खाता आndra bank और Corporation Bank में था तो आपका खाता Union Bank of India में ट्रांसफर हुआ है तो खाता ट्रांसफर होने के बाद में यदि हम बात करें आपके account number के बारे में तो आपका account number को चेंज नहीं किया गया है जो आपका पहले जो आपका जन्धन यूजना का जो account number था वही आपका account number रहेगा लेकिन जो आपका old IFSC code था वह आपका change हो चुगा है IFSC code अब आपको नया use करना पड़ेगा जो आपका लेकिन old IFSC code था वह अभी 31 मार 2021 तक काम करता रहेगा उसी प्रकार से यदि हम बात करें कि आपका जो customer ID था या फिर आपका जो CIF number वहाँ पर मिला था वो change हुआ है कि नहीं तो यहाँ पर change नहीं किया गया है वो भी जैसा का तैसा है और यदि हम बात करें आपके debit card के बारे में जो अभी आपको जंदन खाता है में जो आपको रुपे debit card मिला था उसके बारे में यदि हम बात करें तो उसमें भी कोई भी परिवर्तर नहीं किया गया है लेकिन जब आपका जो डेविट card है वो जब expire होगा तो जो भी आपका आइए फसी code update होके आपको वहाँ पे मिलेगा और दूसरा चीज यह है कि जैसे आपका नया bank में जो आपका transfer होगा उसका passbook का size होगार काफे different होता है तो जैसे आप print होगर कराने जाओ गया तो उसमें आपको सहूलियत होगी और दूसरा जैसे कि आप यदि machine होगर में अप आपके passbook को print करता है तो इसलिए आप अपने passbook को update करा लेना मतलब नया passbook आप ले लेना दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही I hope आपको वीडियो पसंद आगए यदि आपको वीडियो पसंद आगए तो वीडियो को like कर देजेगा और यदि आपने इस चैनल पे नया है सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को दबा देजेगा